सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं vodafone idea शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे अभी स्टॉक का जो करंट प्राइस चल रहा है वो है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फोर रुपीज़ का, और यहाँ पे अगर हम देखें तो स्टॉक आ चुका है अपने सपोर्ट जोन के पास। ये जो फिफ्टीन रुपीज़ का प्राइस है ये इसके लिए काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है। अगर आप पिछली बार देखोगे तो इस एरिया के अराउंड यहीं से एक रैली बनी थी अच्छी खासी, और फिर उसके बाद ऊपर से फॉल होने के बाद इसी एरिया से इसने सपोर्ट लिया था, और फिर जब दोबारा नीचे फॉल आया तो इसी एरिया के अराउंड से फिर से सपोर्ट ले लिया। तो अभी हम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जब ये इसी प्राइस के अराउंड आएगा फिफ्टीन रुपीज़ के अराउंड, तो यहीं पे हमें एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा। तो ये मैंने आपको समझा दिया कि बाउंस बैक कैसे हो सकता है इसका। अब क्या है कि स्टॉक अभी है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फोर रुपीज़ के आसपास, अभी ये थोड़ा सा और नीचे आ सकता है फिफ्टीन रुपीज़ तक, और फिर यहाँ से हमें एक रैली देखने को मिल सकती है। और ये जो ऊपर की तरफ फिर रैली स्टार्ट होगी उसमें हमें टारगेट्स क्या देखने को मिलेंगे वो डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा सिक्सटीन पॉइंट फोर रुपीज़ का, फिर अगर ये ब्रेक होता है तो उसके बाद हमें यहाँ पे सेवनटीन रुपीज़ के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए दो टारगेट्स आपको बता रहा हूँ। अभी ऐसा नहीं है कि ये टारगेट्स कल या परसों के दिन में यहाँ पे पूरे हो जाएंगे, आपको ये एक दो हफ्ते के बाद आपको देखने को मिल सकते हैं ये टारगेट और फिर ये टारगेट। और सपोर्ट लेवल मैंने आपको बता दिया है, जो फिफ्टीन रुपीज़ का प्राइस है ये इसके लिए सपोर्ट का काम करने वाला है। इन केस अगर ये नीचे ब्रेक करके और यहीं पे फिर रीटेस्ट करके गिरने लगता है तो आप समझ जाना कि यहाँ पे अब सेलिंग आने वाली है काफ़ी अच्छी, और यहाँ पे अभी स्टॉक लंबा जा सकता है थोड़ा कंसोलिडेशन में। सो ये मैंने आपको लेवल्स बता दिए। अब नीचे के साइड के लिए भी आपको और लेवल्स चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ। नियरेस्ट जो लेवल हमें देखने को मिल सकता है थर्टीन रुपीज़ का, और थर्टीन रुपीज़ का तब देखने को मिलेगा अगर ये फिफ्टीन का प्राइस ऑलरेडी अभी आपको बताया कि फिफ्टीन रुपीज़ का प्राइस ब्रेक होके रीटेस्ट करके गिरने लगता है तो ये थर्टीन रुपीज़ के प्राइस पे आके यहाँ पे थोड़ा रुकेगा और फिर हो सकता है वो रिवर्सल दिखा दें। तो मैंने आपको दोनों सिनेरियोज बता दिए, एक आपको बता दिया है फिफ्टीन रुपीज़ के अराउंड सपोर्ट लेगा और सिक्सटीन पॉइंट फाइव तक जा सकता है, और ये ब्रेक होने के बाद यहाँ पे सेवनटीन पॉइंट टू तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो यही थी आज की वीडियो vodafone idea शेयर के ऊपर। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। ऐसी और वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।